दोस्तों आपने दुनिया की सबसे बड़ी वस्तुवों और चीजे तो देखी होंगी लेकिन कुछ ऐसे भी चीजे है जिनको आपने नहीं सुना होगा ब्रेन बुस्टर के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में हम दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान कौन सा है और कहां पे है इसके बारे में जानने की कोसिस करेंगे तो चल यह भरते हैं वीडियो में आगे दोस्तों विश्वक के हर कोने में आपको कबरिस्तान तो देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर मुर्ट लोगों को दफनाय जाता है बहरत में आपको कई छोटे बड़े कबरिस्तान देखने को मिल जाएंगे और भारत के अलावा अन्य देशों में भी आपको बहुत सारे कबरिस्तान आसानी से देखने को मिल जाएंगे लेकिन अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान की इस देश में है और इस कबरिस्तान में कितने मुरूत सरीर दफन किये गए है तो आपका जवाब क्या होगा आज की इस वीडियो में हम आपको उस कब्रिस्तान के बारे में बताएंगे जिसे दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान माना जाता है और कहा जाता है कि करोडों भूत सरेद इस कब्रिस्तान में दफन किये गए है लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान है कहाँ पे तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान किसी और देश में नहीं बलकि खारी देश इराक में है यह इराक के नजब सहर में मौजुद है इस कब्रस्तान के बारे में कहा जाता है कि यह इतना बड़ा है कि जिसके अंदर एक से दो सहर भी बहस सकते है हम जिस कब्रस्तान के बारे में जीकर कर रहे है उसका नाम वादी अलसलाम है तक्रीबन 1500 से अधिक एकर में फैला हुआ यह कब्रस्तान वैली ओपीस के नाम से भी दुनिया भर में मसूर हो चुका है यहां सिया इमाम और चोथे खलीफा इमाम अली इबन तालीब की दरगाह के साथ साथ अन्य कई मुख्य दरगाये भी है सभी दरगाह यानी कब्र पत्थर और मिट्टी से बनी हुई है वादी अलसलाम यानी वैली ओपीस का भी राचिन है इस कब्रस्तान के बारे में कहा जाता है कि यहां लोगों को दफनाने का काम 10 से 20 सालों से नहीं बलकि 1400 साल से अधिक समय से भी चल रहा है एक अनुमान के मुताबिक इस कब्रस्तान में लगभग करोडों मुरुद सरीर दफन किये गए है आपको बता दे कि यहां दुनिया बर में सिया मुस्लिमों के बीच काफी फेमस है और वो मुरुद सरीर को दफनाने के लिए पहुंचते है एक खबर के मुताबिक इस कब्रस्तान में हर रूज लगभग दोसों मुरुद सरीर को दफनाया जाता है एक अन्यत जानकारी ये भी है कि यहां एक ऐसा मकबरा भी है जहां कुछ लोग मननते मांगने के लिए पहुंचते है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि युनेशको ने इस कब्रस्तान को वर्ल हेरिटेज में भी सामिल किया हुआ है तो दोस्तों ये थे दुनिया के सबसे बड़े कब्रस्तान के बारे में थोड़ी जानकारी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चेनल को सबस्क्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें तो चलिए मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए गुद बाई कि अगर आपको लिए बाई